न्यूजिलेंड में खेले गई महिला विश्व कप में आस्ट्रीलिया ने सातवी बार विश्व कप का खिताब अपने नाम किया जहां उन्होंने इंग्लैंड को 71 रनों से मात दी इस मैच में विकिट कीपर बल्लेबाज एलीसा हीली ने एतिहासिक 170 रनों की पारी खेली जो विश्व कप के फाइनल मुकाबले में किसी भी बल्लेबाज दुआरा लगाया गया सबसे बड़ा स्कोर है उनकी इसी बल्लेबाजी के चलते आज दुनिया भर में उनकी तारीफों के पुल बांधे जा रही हैं लेकिन 170 रनों की पारी के अलावा एलीसा हीली ने इस पूरे टूर्नमेंट में एक ऐसा कीरती मान अपने नाम किया है जो आज तक महिला क्रिकिट में कोई भी अन्य बल्लेबाज नहीं कर पाया आपको बता दे कि इस टूर्नमेंट में एलीसा हीली ने 9 मुकाबली खेले जिसमें उनके बल्ले से कुल 500 नौरन निकले आपको बता दे कि महिला विश्व कप इतिहास में एलीसा हीली ऐसी पहली बल्लेबाज है जिन्होंने 500 से जादा का आखड़ा चुआ है उनसे पहले महिला क्रिकिट में कोई अन्य बल्लेबाज ऐसा नहीं कर पाया है इस मामले में उन्होंने साथ ही खिलाडी और आस्ट्रेलिया की दिगज बल्लेबाज राचेल हैंस का रिकार्ड धराशाई किया जिन्होंने इसी विश्व कप में 497 रन बनाए और 500 रन बनाने से चूप गई इतना ही नहीं बलकि विश्व कप में 500 या उससे जादा रन बनाने वाली एलिसा पुरुश और महिला क्रिकिट को मिला कर पंदरवी बल्लेबाज हैं अलिसा हीली ने इस पूरे ही विश्व कप में रनों की बरसाद की जहां उन्होंने फाइनल में तो 170 रनों की पारी खेली ही लेकिन साथ ही में उन्होंने वेस्ट इंडीस के खिलाफ सेमी फाइनल में भी 139 रनों की पारी खेली वो इस मुकाम को हासिल कर पाई बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ